Welcome to fantasy captain. भाइयों, मैच है दिल्ली और राजस्थान के बीच में। अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में ये मैच होने वाला है। आईपीएल का ये छप्पनवा मैच है, ठीक है। और छप्पनवा मैच की बात करने से पहले बात करेंगे पिछले जो तीन मैचेस हमारे गए हैं, लगातार हैट्रिक क्लीन स्वीप रही है हमारी, ठीक है। Hundred percent clean sweep one sided जीते हैं। उससे पहले भी हमारी विनिंग अच्छी खासी चल रही है, eighty percent, ninety percent, eighty percent, ninety percent, मतलब विनिंग आईपीएल की रह ही रही है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ कमाई चल रही है आईपीएल की। जो भी भाई चैनल पे नया है, चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और अब तक Telegram से अगर नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram का लिंक डाला हुआ है, जाकर फटाफट Telegram से जुड़ जाओ, क्योंकि मैच से रिलेटेड सारे अपडेट मैं आपको वहाँ देता हूँ। आईपीएल तो आईपीएल, आईपीएल से आईपीएल के अलावा भी जो अच्छे मैचेस चल रहे हैं, वुमेंस के मैचेस हो रहे हैं, ठीक है, और आप ये टी टेन मैचेस हो रहे हैं, और भी जो अच्छे टूर्नामेंट्स होते हैं कमाने वाले, याद रखना कमाने वाले जो मैचेस होते हैं, सारे मैचेस नहीं, जो कमाने वाले मैचेस होते हैं उनकी टीम भी आपको Telegram पे दे दी जाती है। तो Telegram ज़रूर ज्वाइन करना, इसमें आपका बहुत फ़ायदा रहने वाला है, ठीक है। आज अब बात करते हैं आज के मैच की। देखो, दिल्ली और राजस्थान के बीच में अब तक 28 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें 13 बार जीता है दिल्ली वालों ने मैच को और 15 बार जीता है राजस्थान वालों ने मैच को, ठीक है। तो कहीं ना कहीं टक्कर का मुकाबला होने वाला है। हाँ, वो अलग बात है कि पॉइंट्स टेबल पे बहुत बड़ा खेल चल रहा है, आरसीबी ऊपर आते चली जा रही है और आरसीबी के चांसेस कुछ परसेंट मुझे लगता है कि हैं, अभी भी हैं, क्योंकि नीचे की जो तो टीम है मेरे ख्याल से सीएसके और हैदराबाद की टीमें अगर लगातार हार गई तो शायद मुझे लगता है कि आरसीबी की टीम प्लेऑफ में पहुंच सकती है। पॉइंट्स टेबल में फ़िलहाल राजस्थान की टीम टेबल टॉप पे बनी हुई है और डीसी की टीम I think RCB के ऊपर है, ठीक है। तो डीसी की टीम एक बहुत अच्छी टीम है, राजस्थान को टक्कर का मुकाबला देने वाली, बिल्कुल टक्कर का मुकाबला देने वाली। अच्छे बॉलर्स इनके पास हैं, ऑलराउंडर भी इनके पास अच्छे हैं, बैट्समैन भी इनके पास अच्छे हैं, और राजस्थान रॉयल्स तो टीम है ही अच्छी, पॉइंट्स टेबल पे नंबर वन पे बनी हुई है। अब बात करेंगे सबसे पहले pitch report की। तो देखो, अरुण जेटली स्टेडियम की जो पिच होती है वो ड्राई और हार्ड होती है, ग्रास आपको देखने को नहीं मिलता है और बैटिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी पिच मानी जाती है। फास्ट बॉलरों को क्या है, स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत मदद देखने को आपको मिल सकती है, ठीक है। टॉस जीतने वाली टीम बैटिंग फर्स्ट यहाँ पर प्रेफर कर सकती है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और अगर ड्यू यहाँ पर रहा तो ड्यू जो है आ, रात में थोड़ा सा इंपैक्ट डाल सकता है, वो डिपेंड करेगा करंट कंडीशन पे, जो कि मैं आपको अपने Telegram पे बता दूंगा। एवरेज स्कोर की अगर यहाँ पे बात की जाए, एक सत्तर प्लस का एवरेज स्कोर, मतलब एक अस्सी एक नब्बे तो गिरी हालत में यहाँ बन जाते हैं। टोटल मैचेस यहाँ पे हुए हैं सत्तासी, जिसमें इकतालीस बार जीता है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और छियालीस बार जीता है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। पेसर्स को मैंने पहले बता दिया, थोड़ी बहुत यहाँ पे मूवमेंट्स और मदद देखने को आपको मिल जाती है। विकेट्स यहाँ अच्छे खासे आपको पेसर्स निकालते हुए दिखने वाले हैं। तीन सौ चौहत्तर विकेट पेसर्स ने निकाला और एक सौ संतानवे विकेट स्पिनर्स को मिला हुआ है। रिसेंट मैचेस की अगर यहाँ पे बात करें इस वेन्यू पे, डीसीएमआई का मैच हुआ, डीसी वालों ने दो सौ संतावन रन कर दिया, चार विकेट खो के एमआई वाले दो सौ सैंतालीस रन तक पहुंच गए थे, बट डीसी ने इस मैच को जीत लिया। दूसरा मैच डीसी और जीटी के बीच में हुआ, डीसी वालों ने 224 रन किया, जीटी 220 तक पहुंच गई, बट डीसी ने अगेन इस मैच को जीत लिया, बहुत क्लोज गया था ये भी मैच। एसआरएच और डीसी के बीच में बीच में ये मैच हुआ। एसआरएच ने दो रन किया सात विकेट खोकर और डीसी वाले एक सौ निन्यानवे रन बनाए, ये भी क्लोज गया, मतलब हाई स्कोरिंग रन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। 200 के पार ही तीन मैचेस यहाँ पे रिसेंट के हुए हैं, तो कहीं ना कहीं ये मैच भी आपको 200 के आसपास देखने को मिल सकता है। बात करें दिल्ली दिल्ली कैपिटल्स के प्लेइंग इलेवन की, तो देखो P Shaw, McGurk, Shai Hope, R Pant और आपको टी स्टेप्स, टी स्टेप्स से पहले पॉरेल आपको देखने को मिल सकते हैं, then Axar Patel, R Salam, K Yadav, K Ahmed, L Williams और एम कुमार आपको बॉलिंग करते दिखने वाले हैं। बॉलिंग स्पेल्स की अगर बात की जाए तो पावर प्ले और डेथ में आपको खलील अहमद दिखने वाले हैं, ठीक है। पावर प्ले और मिड में आपको एल विलियम्स दिख सकते हैं और डेथ में कभी कभी इनसे ओवर कराया जा सकता है। वही बात करें आर सलम की, तो इनको मिड और डेथ में लाया जाएगा बॉलिंग करने के लिए। एम कुमार भी आपको मिड और डेथ में बॉलिंग करते दिखने वाले हैं। मिडिल के ओवर्स में कुलदीप यादव और अक्षर पटेल भी अपने बॉलिंग करते हुए आपको दिखने वाले हैं। बात करें इनके प्लेयरों की स्टैट्स की, सबसे पहले चेक करें हेड टू हेड रिकॉर्ड पर पृथ्वी शॉ का, तो नौ मैचों में एक सौ पैंसठ रन है हेड टू हेड रिकॉर्ड इनका, और वेन्यू पे इनके बीस मैचों में चार सौ इकतीस रन है, तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है तीस पैंतीस रन की पारी पृथ्वी शॉ इस मैच में आपको खेलते हुए दिख सकता है। रिसेंट पाँच मैचों की अगर बात करें तेरह, ग्यारह, सोलह, सात, बत्तीस, ठीक है। वहीं मैगर की अगर बात करें, जे फ्रेजर मैगर की हेड टू हेड अब तक खेला नहीं है, वेन्यू पे तीन मैच में ही एक सौ बहत्तर रन कर दिया। और रिसेंट पाँच मैचों की अगर इनकी बात करें तो बारह, चौबीस, बाईस, पैंसठ, बीस, अच्छा खेल रहा है ये लड़का फ्रेजर मैगर, ऑस्ट्रेलिया का ये प्लेयर है और इस मैच में भी आपको अच्छा करता दिख सकता है क्योंकि प्लेयर ये अच्छा है और रिकॉर्ड भी इसके काफ़ी अच्छे हैं। अब तक हेड टू हेड भले ही नहीं खेला हुआ, बट मुझे लगता है कि इस मैच में भी चालीस पैंतालीस रन की पारी इसके बल्ले से आ सकती है। शाई होप की बात करें, हेड टू हेड अब तक खेला नहीं है, वेन्यू पे दो मैच में मात्र छब्बीस रन हुए हैं इनके, और लास्ट पाँच मैचों की अगर इनकी बात करें तो छः, इकतालीस, पाँच, उन्नीस, ग्यारह। वहीं बात करें ऋषभ पंत की, हेड टू हेड में दस मैचों में तीन सौ पचासी किए हुए हैं, वेन्यू पे इनके अट्ठाईस मैचों में नौ सौ तीस रन हैं। तो वेन्यू पे आपको आर पंत काफ़ी अच्छा खेलते हुए दिखने वाले हैं इस वेन्यू पे भी, क्योंकि रिकॉर्ड इनके काफ़ी अच्छे हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे इनका तो सत्ताईस, उनतीस, अट्ठासी, चौवालीस, सोलह, काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड भी है आर पंत का। तो मोस्ट प्रोबेबली वीसी वगैरह के लिए काफ़ी अच्छी चॉइस हो जाते हैं आर पंत। और मैगर को भी अगर आप थोड़ा सा हट के बनाना चाहो वीसी तो ट्राई कर सकते हो।
टी स्टेप्स की बात करें, एक मैच खेला हेड टू हेड चौवालीस रन किया था। वेन्यू पे तीन मैचों में इनके चौरासी रन है। रिसेंट फॉर्म देखोगे आप चार अड़तालीस छब्बीस दस पंद्रह। टी स्टेप्स एक ग्रैंड लीग का बहुत अच्छा प्लेयर है, आप चाहो तो इसे कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। सेम शाई होप के साथ भी जाता है, शाई होप भी एक ग्रैंड लीग का बहुत अच्छा प्लेयर मुझे लगता है। अगर आप रिस्क लेना चाहो तो शाई होप और टी स्टेप्स पे ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन का। वहीं बात करें अक्षर पटेल की, हेड टू हेड में पंद्रह मैचेस खेले हैं, सौ रन बनाए हैं और तेरह विकेट्स भी निकाला हुआ है। वेन्यू पे बीस मैचों में चार सौ चालीस रन है, चौदह विकेट के साथ काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर ये हो जाता है। रिसेंट पाँच मैचों में आप देखोगे तो पंद्रह रन दो विकेट, ग्यारह रन जीरो विकेट, छाछठ रन एक विकेट, तो कहीं ना कहीं रिसेंट फॉर्म भी अक्षर पटेल का अच्छा है। कुलदीप यादव की बात करें, नौ मैचों में नौ विकेट है, वेन्यू पे चौदह मैचों में चौदह विकेट है। रिसेंट पाँच मैच में कुछ बहुत खास रिकॉर्ड रहा नहीं है, पिछले दोनों मैच में विकेटलेस रहे हैं। हाँ, उससे पहले दो और चार इनको विकेट ज़रूर मिले हैं, तो अच्छा प्लेयर है, कभी भी कम बैक कर सकता है। खलील अहमद की बात करें, हेड टू हेड में छः मैचों में पाँच विकेट निकाला है, वेन्यू पे नौ मैचों में पाँच विकेट। लास्ट रिसेंट पाँच मैचों की बात करें तो ज़ीरो दो ज़ीरो ज़ीरो एक, इस तरह से इनका रिसेंट फॉर्म चल रहा है। खलील अहमद मुझे लगता है कि इस मैच में थोड़ा फर्स्ट बॉलिंग अगर आ गई तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि रन मिल जा, सॉरी विकेट्स इनको मिल जाएँ, बट सेकंड बॉलिंग में मुझे उतना अच्छा ऑप्शन नहीं दिखने वाले खलील अहमद। बात करें आर सैलम की तो हेड टू हेड में अभी तक मैच खेला नहीं है और वेन्यू पे इनके दो मैचों में ही छः विकेट हैं, तो वेन्यू पे इतनी से दो ही मैच खेला है और छः विकेट निकाल दिया है। प्लेयर ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगर फर्स्ट बॉलिंग आई तो डिफरेंशियल तौर पे आप इन्हें रख सकते हो। एम कुमार की बात करें, हेड टू हेड में दो मैचों में तीन विकेट हैं, वेन्यू पे नौ मैचों में दस विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म आप देखोगे तीन एक एक तीन एक, मतलब हर मैच में आपको मुकेश कुमार विकेट निकालते दिखने वाले हैं। एल विलियम्स की बात करें, हेड टू हेड अब तक खेला नहीं है, वेन्यू पे एक मैच खेला था, जीरो विकेट इनके वेन्यू पे रहे हैं। वहीं रिसेंट पाँच मैचों की इनकी बात करें, एक विकेट जीरो विकेट जीरो दो जीरो, इस तरह से इनका रिसेंट फॉर्म है। विलियम्स पे अगर आप रिस्क लेना चाहो ना, ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो, और सैलम की भी अगर बात की तो ग्रैंड लीग में इन पर रिस्क आप ले सकते हो, फर्स्ट बॉलिंग अगर आ गई तो। अब बात करें राजस्थान रॉयल्स की, तो देखो Rajasthan Royals team points table पे टॉप पे चल रही है और टीम इसने बहुत अच्छा किया है, मतलब एक्सपेक्टेशन से ऊपर इसने टीम किया, एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा इसने टीम ने अच्छा किया हुआ है और मुझे लगता है राजस्थान रॉयल्स एक बहुत तगड़ी कंटेंडर है फाइनल टीम में पहुंचने के लिए। ठीक है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है इनकी टीम वालों ने। बात करें इनके प्लेइंग इलेवन की, Jos Buttler, Y Jaiswal, Samson, Riyan Parag, S Hetmyer, G D Jurel, R Ashwin, S Sharma, T Boult, Y Chahal और ए खान इनके प्लेइंग इलेवन से आपको दिखने वाले हैं। वहीं बात करें इनके प्लेयरों के स्टैट्स की, सबसे पहले देखते हैं वाई जायसवाल को। यशस्वी जायसवाल का हेड टू हेड फॉर्म भी अच्छा कह सकते हैं, पाँच मैचों में ही एक सौ तेईस रन किया है भाई, बट वेन्यू पे दो मैच में चौवालीस रन मात्र किए हुए हैं, तो वेन्यू के अकॉर्डिंग शायद फ्लॉप हो सकते हैं यशस्वी जायसवाल। रिसेंट फॉर्म आप देखोगे तो सड़सठ चौबीस, एक सौ चार उन्नीस उनतालीस। जॉस बटलर की बात करें, बारह मैचों में तीन सौ चौरानवे रन है हेड टू हेड में और वेन्यू पे पाँच मैचों में दो सौ बासठ रन है। जॉस बटलर का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। जॉस बटलर देखो, यशस्वी जायसवाल को ड्रॉप करके जे बटलर को आप जीएल में कैप्टन बनाना, ठीक है, मुझे लगता है कि जे बटलर इस मैच में अच्छा कर सकता है, ठीक है, क्योंकि इसके रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं, चाहे वो वेन्यू हो गया चाहे वो हेड टू हेड हो गया। रिसेंट फॉर्म इनका पिछले दो तीन मैच में अच्छा नहीं रहा है, जिसकी वजह से आ, लोगों का इन पर ध्यान नहीं जाएगा, मोस्टली लोग यशस्वी जायसवाल के साथ जाएंगे, ठीक है। आप जाना जॉस बटलर के साथ, कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आपको ट्राई करना है ग्रैंड लीग के लिए आप ट्राई कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी वाइस कैप्टन या कैप्टन आप जॉस बटलर को ट्राई कर सकते हो, थोड़ा रिस्क होगा बट बहुत अच्छा ऑप्शन है। संजू सैमसन की बात करें, हेड टू हेड में चौदह मैचों में तीन सौ एक रन है, वेन्यू पे बीस मैचों में चार सौ छत्तीस रन, रिसेंट पाँच मैचों में जीरो इकहत्तर अड़तीस बारह अट्ठारह। इस तरह से संजू सैमसन भी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। वही बात करें रियान पराग की, आठ मैचों में वन फिफ्टी नाइन रन है एक विकेट के साथ, वेन्यू पे तीन मैचों में तिहत्तर रन है। रिसेंट मैच की अगर इनकी बात करें, पिछले मैच में शानदार सत्तर रन की पारी खेली, उसके पहले भी बहुत ठीक मतलब ठीक ठाक सा खेला हुआ है, लेकिन रियान पराग एक ऐसा बल्लेबाज है जो कि इसके अंदर वो काबिलियत है कि एक बड़ी पारी या फिर अगर टीम को ज़रूरत है रन चेज में तो ये करके दे सकता है। रियान पराग एक अच्छा प्लेयर है, ओवरऑल बॉलिंग भी ये कर सकता है। देन बात करें शिमरॉन हेटमेयर की, हेड टू हेड में तीन मैच खेला है, चौवन रन कुछ खास नहीं है, वेन्यू पे अब तक खेला नहीं है और रिसेंट पाँच मैचों में तेरह जीरो सत्ताईस तेरह ग्यारह। शिमरॉन हेटमेयर जीएल का बहुत अच्छा प्लेयर रहने वाला है, अगर आप इसे चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो टॉप ऑर्डर ड्रॉप करके। डी जुरेल ड्रॉप कर दो। आर अश्विन की बात करें, हेड टू हेड में बाईस मैचों में एक सौ इकतीस रन है, चौबीस विकेट के साथ, वेन्यू पे आठ मैचों में पाँच विकेट है, रिसेंट पास कुछ फॉर्म रहा नहीं है। रिस्क लेना चाहो ग्रैंड लीग में तो अश्विन पे आप रिस्क ले सकते हो। वहीं ट्रेंट बोल्ट की अगर बात करें, दस मैचों में चौदह विकेट हैं हेड टू हेड में और वेन्यू पे ग्यारह मैचों में सोलह विकेट्स हैं। तो ट्रेंट बोल्ट ओवरऑल आपको अच्छा इस मैच में करते दिख सकता है, स्पेशली फर्स्ट बॉलिंग पे आपको और भी अच्छी आपको दो से तीन विकेट मुझे लगता है फर्स्ट बॉलिंग पे ये निकाल सकता है। पावर प्ले में एक से दो विकेट तो ये निकाल ही लेगा अगर फर्स्ट बॉलिंग इसकी आ गई तो। रिसेंट पाँच मैचों में अगर आप देखोगे तो जीरो एक दो एक एक। देन युजवेंद्र चहल की अगर बात करें, हेड टू हेड में उन्नीस मैचों में बाईस विकेट हैं, वेन्यू पे तीन मैचों में चार विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म एक एक विकेट मिला है, उससे पहले उससे रिसेंट के दो मैच में विकेट लेस रहने कि उससे पहले एक विकेट इनको मिला हुआ है। मैं कहूँगा कि अगर फर्स्ट बॉलिंग आती है तो युजवेंद्र चहल को आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, अगर चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो। आवेश खान की बात करें, चार मैच में चार विकेट हेड टू हेड में, वेन्यू पे पाँच मैच में पाँच विकेट है, रिसेंट पाँच मैचों में दो एक एक दो दो। संदीप शर्मा की बात करें, हेड टू हेड में सत्रह मैचों में उन्नीस विकेट हैं, वेन्यू पे आठ मैच में सात विकेट हैं, रिसेंट पाँच मैचों में एक दो पाँच जीरो एक विकेट हैं। देखो संदीप शर्मा एक ऐसा बॉलर है जिस पे आप ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो, ठीक है। संदीप शर्मा बल्क में विकेट निकाल सकता है इस पिच पे, फर्स्ट बॉलिंग है तो स्पेशली ज़रूर ट्राई करना इसे। और स्मॉल लीग में अगर डिफरेंशियल कोई बॉलर एक्स्ट्रा रखना चाहते हो तो संदीप शर्मा पे रिस्क ले सकते हो एक एक्स्ट्रा बॉलर रखने का, स्पेशली फर्स्ट बॉलिंग आई तो।
आज की टॉप पिक्स देख लेते हैं दोनों टीमों से हेड टू हेड में। तो देखो ऋषभ पंत का नाम आता है, दस मैचों में तीन सौ पचासी रन है हेड टू हेड में। पी शॉ नौ मैचों में एक सौ पैंसठ रन किए हुए हैं। यशस्वी जायसवाल के पाँच मैचों में एक सौ तेईस रन है। बटलर के हैं बारह मैचों में तीन सौ चौरानवे रन हेड टू हेड में, और ट्रेंट बोल्ट के हैं दस मैचों में चौदह विकेट। इन पांच प्लेयर्स को अपनी टीम में आज ज़रूर रखना, ठीक है। और यशस्वी जायसवाल का थोड़ा सा फॉर्म गड़बड़ है, यशस्वी जायसवाल को चाहो तो रिस्क ले सकते हो यशस्वी जायसवाल ड्रॉप करने का। अगर सेफ्टी खेलना है तो यशस्वी जायसवाल को अपनी टीम में ज़रूर रखना। तो ये थे टॉप पिक्स। अब एक बार चलते हैं अपनी ड्रीम इलेवन टीम पे, वहाँ देखेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन क्या होने वाले हैं और किस प्लेयर को अपनी टीम में रखना है, किसे करना है ड्रॉप, सब कुछ वहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, चाहे वो कैप्टन वाइस कैप्टन से रिलेटेड हुआ, चाहे वो टीम से रिलेटेड हुआ। चलो अभी चलते हैं अपनी ड्रीम इलेवन टीम पे, देखते हैं हमारी आज की टीम क्या होगी। लेकिन उससे पहले जो भी भाई चैनल पे नए हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। आज चलते हैं अपनी ड्रीम इलेवन टीम पे। अभी विकेट कीपिंग सेक्शन से सैमसन, बटलर, आर पंत। बैटिंग से आपके पास यशस्वी जायसवाल, मैकगर्क, टी स्टेप्स को देखते हैं अभी रखना है या नहीं रखना है। ऑलराउंडर सेक्शन पे चलते हैं और यान पराग और अक्षर पटेल आपके पास हैं। बॉलिंग से आपके पास ट्रेंट बोल्ट, कुलदीप और युजवेंद्र चहल को रख सकते हो। एक और प्लेयर बचता है तो आप बैटिंग से चाहो तो डीसी के टी स्टेप्स को रख सकते हो या फिर बॉलर से चाहो एक्स्ट्रा तो रख सकते हो। फ़िलहाल ये टीम कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा बन रहा है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात करें, देखो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपके पास संजू सैमसन का बहुत अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। और वीसी आप जा सकते हो ऋषभ पंत के साथ, ये एक सेफ और बहुत अच्छी चॉइस है। इसके अलावा कैप्टन संजू सैमसन, वीसी आप कर सकते हो अक्षर पटेल, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन जा रहा है। इसके अलावा थोड़ा सा हटके कुछ करना है तो कैप्टन कर लो बटलर को, वीसी आप जा सकते हो मैकगर्क के साथ, ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो तीनों चारों ऑप्शन मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग भी कप्तान वाइस कप्तान जा सकते हो। फाइनल जो भी होगा वो मैं आपको अपने Telegram पे बता दूंगा। इसमें जो भी एक दो चेंजेस मैं करूंगा, चाहे वो टॉस के अकॉर्डिंग हुआ चाहे वो लाइनअप के अकॉर्डिंग हुआ, वो मैं आपको अपने Telegram पे बता दूंगा। तो मेक श्योर आपने Telegram ज्वाइन कर लिया है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया Telegram का, जाकर ज्वाइन कर लो। तो ये थी भाई आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई है। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो कर देना लाइक और चैनल कर लेना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।